Hello friends, welcome to my YouTube channel Apni pharmacy. आज हम जानने वाले हैं साइक्लोपाम टैबलेट के बारे में, जो एक popular ब्रांड बोल सकते हैं, popular medicine बोल सकते हैं, जो आपके हर मेडिकल शॉप में मिल जाती है। आज हम जानने वाले हैं इसके यूजर्स क्या है, इसके साइड इफेक्ट क्या है, इसको किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या ये आपके stomach pain को कम करता है, क्या ये आपके पीरियड्स के पेन को कम करता है, इसके सही यूजर्स क्या है, इसके साइड इफेक्ट क्या है एंड इनको किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। चैनल पे नए तो चैनल को ज़रूर subscribe करें एंड Like करें।
इस वीडियो को।
cyclopam tablet, cyclopam tablet को इंडिगो रेमेडीज लिमिटेड मैन्युफैक्चर करती है। इसकी जो एमआरपी है फिफ्टी रुपीज़ की एमआरपी आती है। इसके अंदर जो कंटेंट है Dicyclomin ट्वेंटी एम जी आएगा एंड paracetamol five hundred M G आएगा। Dicyclomin जो है एक antispasmodic है, जो आपके stomach pain में, आपको किसी भी टाइप के stomach pain हो रखा हो, क्या पीरियड्स का पेन हो रखा हो, किसी भी टाइप का दर्द हो, उसमें बेस्ट काम करता है Dicyclomin. सेकेंड जो है वो paracetamol, paracetamol five hundred M G आएगा। जो paracetamol है वो एक antipyretic है, जो आपके हेडेक में, आपके फीवर में, आपके किसी भी बॉडी पेन में काम करता है paracetamol. जानते हैं इसके यूजर्स क्या है, किन किन Brand name से इसको मिल जाता है। मार्केट में बहुत सारे ब्रांड आते हैं, जैसे Baralgan करके आता है, Colimax करके आता है एंड बहुत सारे ब्रांड आते हैं, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अब जानते हैं कि क्या क्या यूजर्स हैं, इनको किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। साइक्लोपाम टैबलेट को के Abdominal pain में, आपके stomach pain में, आपके अगर आपको डायरिया से डायरिया हो रखा हो, उसकी वजह से आपके पेट दर्द हो रहा हो, पीरियड्स का पेन हो रखा हो, किसी भी टाइप का stomach pain हो, उसमें बेस्ट काम करता है साइक्लोपाम टैबलेट। अब जानते हैं कि क्या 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 साइड इफेक्ट है। साइड इफेक्ट जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो प्रोडक्ट आप इस्तेमाल करना चाहते हैं उसकी पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए, नहीं तो उसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। तो वीडियो को पूरा देखें। साइक्लोपाम टैबलेट के जो साइड इफेक्ट है, इसको लेने से आपको वॉमिटिंग हो सकता है, आपको चक्कर आ सकता है, आपको वीकनेस फील हो सकता है, आपको आपको गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको नर्वसनेस हो सकता है, आपको डायरिया भी हो सकती है इसको लेने से। अब बात करते हैं इनके इनके डोजेस क्या है एंड इनको कौन नहीं लेना चाहिए। इसकी जो डोजेस है, अगर आपकी एज 12 साल से ऊपर है तो इस टैबलेट को दिन में दो बार ले सकते हैं, सुबह में एक, शाम में एक ले सकते हैं। एंड अगर आपकी एज 12 साल से नीचे है तो इस टैबलेट को हाफ टैबलेट सुबह में एंड हाफ टैबलेट शाम में ले सकते हैं। अब जानते हैं इसको कौन नहीं लेना चाहिए? अगर आप प्रेग्नेंट वुमेन हो, ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हो, तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये pregnancy में भी सेफ माना गया है एंड ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स में भी सेफ माना गया है। ये वीडियो जो है इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए है। आप कोई भी टैबलेट लेते हैं तो डॉक्टर रिकमेंडेशन से ले, विदाउट डॉक्टर रिकमेंडेशन ना ले।
अगर आपको इस टैबलेट के बारे में कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उसका जल्द से जल्द जवाब दिया जाएगा।
तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को subscribe करें। Thank you very much for watching.